हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल बलवीर जी के Math tricks में। आज के टेस्ट के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों का ट्रिकी हल देखेंगे दोस्तों। देखिए, आज के टेस्ट के जो मैथ और रीजनिंग का प्रश्न था, सारे प्रश्नों का हल देखेंगे, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न क्या कहता है, देखिए पहला प्रश्न बड़ा ही ज़बरदस्त क्वेश्चन सब था आज का। देखिए C plus D is equal to seven है, यानी कि सी आता है थ्री नंबर में और डी आता है आपका कितने नंबर में, फोर नंबर में। अब जब वर्ग करेंगे इसका, तीन के स्क्वायर नौ हो जाएगा, चार के स्क्वायर कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। इसको जोड़ेंगे तो सोलह और नौ कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। और पच्चीस के अंकों को जोड़ेंगे तो दो और पाँच कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। यानी यह प्रोसेस अपनाया गया है। उसी तरह से आप डी और ई में भी देखेंगे तो डी होता है चार के स्क्वायर हो जाएगा सोलह प्लस पाँच के स्क्वायर हो जाएगा कितना, यानी ये सोलह और प्लस हो जाएगा पाँच के स्क्वायर यानी हो जाएगा पच्चीस। आप इस दोनों को जोड़ देंगे तो हो जाएगा इकतालीस, और इकतालीस के अंकों को जोड़ेंगे तो चार एक आ जाएगा पाँच। ए और ई को जोड़िए, एक के स्क्वायर हो जाएगा, ए एक नंबर पर आता है एक प्लस पाँच के स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस, तो पच्चीस और पाँच एक हो जाएगा छब्बीस, छब्बीस के अंकों को जोड़ेंगे दो और छः आठ आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन ये आपका J F S M A M J J T करके आएगा, जे जे टी, ठीक है, यानी जे आपका आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री क्या कहता है, A E is equal to five. आप तो जानते हैं ई पाँचवें नंबर पर आता है, मतलब कहीं ना कहीं यह जो है उसके अंक, मतलब जो स्थानीय मान है उसको जोड़ा गया है, ठीक है। जो ए एक नंबर पर, जैसे ए एक नंबर पर एम आता है कितने नंबर पर, तेरह नंबर पर, ई पाँच नंबर पर, एन चौदह नंबर पर, डी चार नंबर पर, इस तरह से। तो सेक्रेटरी है आपका, इसको निकाल के जोड़ना है। एस कितने नंबर पर आता है, उन्नीस नंबर पर, ई कितने नंबर पर, पाँच नंबर पर, सी तीन नंबर पर, आर कितने नंबर पर आता है, अट्ठारह नंबर पर, फिर ई आ गया, फिर पाँच नंबर पर, टी कितने नंबर पर आता है तो बीस नंबर पर, ए कितने नंबर पर आता है वन, आर फिर हो गया अट्ठारह और फिर हो गया कितने ट्वेंटी फाइव वाई। अब इसको जोड़िए, जोड़िएगा तो कितना आ जाएगा एक सौ चौदह आ जाएगा, कितना आ जाएगा एक सौ चौदह आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या कहता है, देखिए ये गड़गड़ाहट वर्षा, जब वर्षा होती है तो गड़गड़ाहट होता है नहीं, तो रात्रि होती है तो क्या होगा, इस ऑप्शन में से ढूंढिए, शाम होगा, झ क्या है, झुटपुटा झुटपटा दिन, तो अंधेरा होगा दोस्तों, रात्रि होगा तो क्या होगा, अंधेरा होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, थर्टी फाइव नंबर क्या कहता है, टू जीरो थ्री क्या होगा। देखिए दो, दो का वर्ग कितना होता है, ये चार, चार में से चार घटाएंगे कितना होगा, जीरो, नहीं आ रहा नहीं। तो देखिए तीन का वर्ग कितना, ये दो का क्यू करके देखते हैं, दो में से चार में से चार गया जीरो हो गया। उसी तरह से तीन का अगर हम वर्ग करेंगे तो तीन के वर्ग में से चार घटा के देखिए तो तीन तीन नौ में से चार गया तो पाँच, ऑप्शन है ही नहीं पाँच, तो क्यू करके देखते हैं, दो का क्यू कितना हो जाएगा आठ, आठ में से आठ घटा देंगे तो जीरो आएगा। तो अब तीन का क्यू कर दीजिए, तीन का क्यू हो जाएगा सत्ताईस, सत्ताईस में से भी आठ घटा दीजिए उन्नीस आ जाएगा, ठीक है, सत्ताईस में से आठ घटाएंगे उन्नीस आ जाएगा।
आगे देखते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या कहता है थर्टी सिक्स देखिए कि मैं अप, मैं घर, घर पर यानी अपने घर पर मैं पूरब दिशा की ओर मुँह करके खड़ा हूँ, तो ये पूरब की ओर मुँह करके आप खड़े हैं और मैं तब मैं बाएं ओर मुड़ता हूँ, तो यहाँ से बाएं आप मुड़ जाएंगे और बाएं ओर मुड़ता हूँ और दस मीटर चलता हूँ, ये दस चल गए, चलता हूँ। फिर मैं दाईं मुड़ता हूँ, अब यहाँ से दाईं मुड़ गए और पाँच मीटर चलता हूँ तो पाँच चल गए, ठीक है। अब क्या है देखिए पाँच मीटर चलता हूँ, उसके बाद मैं दक्षिण की ओर मुड़ता हूँ, तो यहाँ से दक्षिण की तरफ जाएगा, दक्षिण तो होता है ऊपर उत्तर नीचे, दक्षिण की ओर मुड़ गया और पाँच मीटर चलता हूँ, तो फिर ये पाँच मीटर चलता हूँ दक्षिण की ओर, मैं पाँच मीटर दक्षिण की ओर जाता हूँ और वहाँ से पाँच मीटर पश्चिम की ओर जाता हूँ। अब यहाँ से फिर पाँच मीटर आना है पश्चिम की ओर, कहाँ आना है तो इधर आ जाएंगे, आएंगे कि नहीं आएंगे, तो पाँच मीटर जब पश्चिम की ओर आएंगे तो इधर आ जाएंगे, यानी ये जो पाँच था ये भी पाँच तो इक्वल है, कहीं ना कहीं इस लाइन पर आप आ जाइएगा, नहीं आ जाइएगा। अब क्या है कि अब मैं अपने घर से किस दिशा में हूँ। जब आप अपने घर की बात करेंगे, आप उत्तर की ओर मुँह करके खड़ा है, मतलब यहीं पर खड़े हैं इधर की ओर, और यहीं से आप चलना शुरू किए हैं, तो कहीं ना कहीं आपका आंसर जो है यह दस मीटर में पाँच मीटर ये हुआ पाँच मीटर, तो पाँच मीटर तो ऊपरे की ओर नहीं होइएगा, यानी उत्तर आपका आंसर आएगा, ठीक है दोस्तों, उत्तर आएगा। चलिए आगे देखते हैं अगले प्रश्न नंबर थर्टी सेवन की ओर देखते हैं। एक परिवार घूमने निकली, पुत्री अपने पिता से आगे है, पुत्री यानी डॉटर जो है अपने आगे है फादर से, ठीक है, फादर से कहता आगे चली, पुत्र अपनी माता से पीछे चल रहा था और पुत्र जो है यानी सन जो है वह मदर से पीछे चल रहा था, यह पीछे चल रहा है किससे, मदर से, चलिए मदर से पीछे चल रहा चल रहा था और पिता से आगे चल रहा था, तो पिता से आगे चलेगा तो यह कहीं न कहीं इधर आ जाएगा, नहीं ये दोनों उठ करके कहीं न कहीं इधर आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पीछे कौन चल रहा था, पिता से ये सब आगे ही है, तो पिता ही ना सबसे पीछे है, सबसे पीछे पिता आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए ये देखिए ऐसे प्रश्नों को कैसे हल किया जाता है, एकदम आसान तरीका बताने। देखिए दो यानी एक पिता और पुत्र की आयु का योग चालीस वर्ष है, पिता और पुत्र का योग चालीस वर्ष हो गया, सोलह वर्ष के बाद, तो सोलह वर्ष तो दोनों में न बढ़ेगा, सोलह पिता में भी सोलह पुत्र में भी, तो सोलह सोलह बत्तीस बढ़ जाएगा, तो यानी बत्तीस इसमें जोड़ दीजिएगा, ठीक है। <coughs> सोलह वर्ष बाद पिता और पुत्र की आयु उसमें क्या कहता है, पिता की आयु पुत्र की आयु की दुगुनी हो जाएगी, तो पिता का यानी पुत्र का अगर एक्स था तो पिता का तो दुगुनी दो एक्स हो जाएगा, यहाँ से देखिए, तो यही ना कुल योग हो गया, तो कुल योग कितना हो गया थ्री एक्स, तो यहाँ थ्री से भाग दे दीजिए, तो ये कितना हो जाएगा बहत्तर बट्टे तीन हो जाएगा, काटेगा तो चौबीस आ जाएगा, यानी चौबीस हो गया बेटा, बयालीस चौबीस दुनिया अड़तालीस हो जाएगा पिता, ठीक है। तो अब यहीं से आप निकालिएगा, जब ये वर्तमान आयु कहता है, कहता है पुत्र की आयु ज्ञात कीजिए इस समय, इस समय यानी वर्तमान, तो ये ये एक्स जो है ये कब का है, ये बीस यानी कि सोलह साल बाद का है, तो आप सोलह साल इसमें घटा लीजिएगा, तो यानी आठ साल आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है दोस्तों, आठ साल। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि यानी कि ये देखिए आप गौर करेंगे, यानी बी बी हमेशा रिपीट होता है, B B C B B C आ रहा है ना, तो यहाँ भी बी बी सी होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं, यहाँ भी बी बी सी होना चाहिए। तो बी बी सी हो रहा, उससे आगे भी गौर करेंगे तो ए आता है, A B B C, A B B C आता है कि नहीं, तो आप यहाँ बैठा दीजिए, तो बी है तो यहाँ सी हो जाएगा, एगो बी इधर लास्ट में है तो बी बी सी आ गया, ए बी बी सी, फिर हो जाएगा क्या ए बी बी सी, यानी ए आ जाएगा ए बी बी सी, फिर आ जाएगा सी ए तो बी बी सी, और फिर आ जाएगा ए बी बी सी, फिर ए बी, इस तरह से यानी आपका आंसर आ जाएगा C B C, C A C B C, ठीक है। इस तरह से आसानी से बना सकते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है, ये पचास नंबर नीचे से पचास नंबर ऊपर से है, तो आप सीधा सा जोड़ सकते हैं, टोटल हुआ नंबर एक सौ, एक सौ में से घटा देंगे क्योंकि यह पचास पचास दो बार काउंट हो गया है, यानी निन्यानवे आपका आंसर, निन्यानवे स्टूडेंट्स होंगे। और देखिए क्वेश्चन नंबर ये क्या कहता है, देखिए दस महिला किसी कार्य को सात दिन में करता है, दस महिला सात दिन में करता है तो एक महिला कितना दिन में करता होगा, सत्तर दिन में, दस सात सत्तर एक महिला करेगा। अब दस बच्चा, दस बच्चा किसी काम को चौदह दिन में करता है, चौदह दिन में करता है तो एक बच्चा कितना दिन में करता है, एक सौ चालीस दिन में। अब यहीं से देखिए कि पाँच महिला, ये एक महिला का हम निकाल लिए, पहले एक बच्चा का निकाल लेंगे, एलसीएम ले लेंगे तो एक सौ चालीस आएगा। तो यानी दस, एक महिला अगर सत्तर दिन में काम करती है तो एक दिन में यह क्या वो काम करती होगी, एक दिन में दो काम, एक सौ चालीस है तो अब एक सौ चालीस यानी कि एक बच्चा एक दिन में यानी कि एक सौ चालीस दिन में काम को ख़त्म करता है, टोटल काम एक सौ चालीस हो गया तो एक दिन में एक काम करता होगा। अब यहाँ पर पाँच महिला है तो पाँच से गुना कर दीजिए, पाँच महिला पाँच दूनी दस काम हो जाएगा, और यहाँ दस बच्चा है तो दस गुना इसको भी कर दीजिए, दस से कम दस हो जाएगा। तो ये भी दस, ये भी दस, कुल मिलाकर दोनों मिल करके पाँच महिला एवं दस बच्चा, तो दोनों जोड़िएगा तो दस और दस कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। टोटल काम एक सौ चालीस करने हैं, एक सौ चालीस बट्टे आप बीस कर लीजिएगा, कट करके दो सात चौदह सात आंसर हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? एकदम ईजी है। देखिए एक दिन का काम महिला का भी, एक दिन का बच्चा का भी निकाल लेंगे, उसके बाद एलसीएम लेंगे तो टोटल काम निकल गया हमारा एक सौ चालीस। अब पाँच एक दिन में एक महिला जो है दो काम करती है, या सत्तर दिन में काम करती है, एक सौ चालीस काम है तो एक दिन में दो काम करती है, तो पाँच महिला अगर लग जाएगी एक दिन में तो पाँच दूनी दस काम होगा। तो वहीं पर एक सौ चालीस दिन में काम होता है बच्चा के द्वारा, तो एक सौ चालीस काम है, एक सौ चालीस दिन में नहीं, एक दिन में एक काम होता है। अब दस बच्चे लग जाएंगे तो दस से इसमें गुणा कर देंगे, यह एक दिन में दस बच्चा दस काम करेगा, एक दिन में दो, अ, क्या कहते हैं पाँच महिला दस काम करती है, तो दोनों को जोड़ देंगे, टोटल काम एक दिन में बीस काम हो रहा है, टोटल काम एक सौ चालीस करना है, एक सौ चालीस में बीस से भाग देंगे यानी सात दिन में काम खत्म हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू की ओर। ये बस, एक बस है बिना रुके यात्रा करने में चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है, अगर वह बस प्रत्येक घंटा सामान समान समय रुकता है और औसत चाल 45 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है तो प्रत्येक घंटा। अब यहाँ देखिए कि चौवन किलोमीटर है और औसत ये 45 हो जाता है तो 9 किलोमीटर यानी रुकता है, नहीं, लेकिन वह जो है चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलता है और इसको मिनट में बदलने के लिए आप साठ से गुना कर दीजिए, ठीक है। नछा का चौवन, छः दस साठ, दस मिनट एवरेज प्रत्येक घंटा क्या होता है, रुकता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि एक रेलगाड़ी 110 मीटर लंबी है, 110 मीटर लंबी रेलगाड़ी है। आप कभी भी निकालते हैं तो रेलगाड़ी के साथ साथ अगर प्लेटफॉर्म होता है तो प्लेटफॉर्म की लंबाई को जोड़ते हैं। प्लेटफॉर्म की लंबाई आपको ज्ञात करनी है तो एक्स ले लेंगे, ठीक है। तो कुल दूरी बट्टे कुल समय, कुल चाल को चाल को ही समय कहते हैं। तो चाल है आपका बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, तो बहत्तर को किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड बदलने के लिए आप क्या करेंगे, पाँच बट्टे अठारह से गुना करेंगे, अठारह चौक बहत्तर, चार पाँच छः बीस हो गया, बराबर हो जाएगा छब्बीस सेकेंड। यहाँ बीस को बीस को छब्बीस गुना होगा तो यानी एक सौ दस प्लस एक्स बराबर छब्बीस दूनी बावन पाँच सौ बीस। अब एक सौ दस उधर जा घट जाएगा तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, चार सौ दस आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है दोस्तों, एकदम सिंपल ईजी है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है, फोर्टी फोर, ए बी किसी काम को दस दिन में करता है, बीस दिन में करता है, ए प्लस बी दोनों मिल के बीस दिन में करता है। अब बी अकेला इस कार्य को साठ दिन में करता है, फिर वही बात एलसीएम ले लीजिए तो साठ काम टोटल हो गया। अभी दोनों मिल के बीस दिन में करता है तो एक दिन में तीन काम करता होगा, बी साठ दिन में करता है तो एक दिन में एक काम करता होगा। अब बताइए ए बी मिल के एक दिन में तीन काम करे, अब बी अकेला एक दिन में एक काम करे तो ए अकेला एक दिन में कितना काम करता है सो बताइए, एक दिन में दो काम करता है तब नहीं, यहाँ दो प्लस एक तीन, यानी बी का एक दिन एक काम घटा देंगे तो ए का नहीं बचेगा, ए प्लस बी मिल करके। तो यहाँ हो गया ए का एक दिन का काम दो और बी का एक दिन का एक, तब ना ए दो और मिला के तीन काम होता है टोटल, नहीं। तो अब यहाँ ए ए का काम टोटल ज्ञात करना है, ए अगर दो, दो काम करता है एक दिन में तो टोटल काम साठ करने हैं, तो ए का कहता है साठ बटे दो यानी तीस दिन में हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, साधारण ब्याज की दर से। देखिए साधारण ब्याज की दर से किसी धन का दस वर्ष का वो दो बट्टा पाँच हो जाता है। अब दो बट्टा पाँच हो जाता है, अगर मूलधन आपका एक्स है तो ब्याज हो गया दो बट्टा पाँच एक्स, नहीं दो बट्टा पाँच एक्स, तो आपका होता क्या फॉर्मूला, ब्याज गुने एक सौ, दो बट्टा पाँच एक्स गुने हो गया एक सौ बट्टा मूलधन, मूलधन हो गया आपका एक्स और गुने समय हो गया दस वर्ष, यही हो जाता है आपका रेट निकालने के लिए, नहीं होता दर बराबर। आप यहाँ से काट लो, एक्स बराबर एक्स काटिएगा, पाँच से काटिएगा बीस हो जाएगा, ये दस से काट दिए दस दूनी बीस, दो दूनी हो जाएगा चार परसेंट आपका आंसर, ठीक है, चार परसेंट आंसर। आगे बढ़ते देखिए सम बहुभुज, बहुभुज के आंतरिक कोणों का, बहुभुज के कोण के लिए होता है formula N minus two into one eighty, N minus two into एक सौ अस्सी बराबर हो जाएगा दस सौ अस्सी। आप काट लीजिए नहीं, जीरो जीरो अट्ठारह छः के एक सौ आठ छः हो गया, एन माइनस टू बराबर छः तो एन बराबर छः प्लस दो यानी आठ, एन बराबर कितना आ जाएगा आठ आ जाएगा। आगे बढ़ते देखिए अगला क्वेश्चन, यदि किसी, यदि एक खंबा की परछाई की लंबाई खाने की ऊंचाई के बराबर है, ये लंबा ऊंचाई ये उसकी दूरी, ठीक है, ये दोनों अगर बराबर है तो आप सीधी जानते हैं त्रिकोणमिति में 45 डिग्री में ही क्या होता है कि 45 डिग्री में ही होता है कि लंब और आधार बराबर हो जाता होता है कि नहीं। टेन पैंतालीस का मान क्योंकि एक होता है, टेन फोर्टी फाइव बराबर क्या होता है, लंब बट्टा आधार होता है, यानी पी बट्टे एच बी होता है। अगर इसका मान एक हो जाता है टेन पैंतालीस का मान, तो पी बट्टा बी, तो पी बराबर बी हो जाता है, होता है कि नहीं, पी बराबर बी। तो यहाँ ये लंबा लंब और आधार का बराबर है, परछाई, परछाई ये हो गया इसका और ये ऊंचाई हो गया, परछाई और ऊंचाई बराबर है तो उन्नयन कोण 45 डिग्री ही होगा, 45 डिग्री में ही ना बराबर होता है, ठीक है, यानी 45 डिग्री ऐसे बना सकते हैं। अगला देखिए, एक आयताकार खेत की लंबाई 25 मीटर है और चौड़ाई 20 मीटर है। अब एक आयताकार खेत है, देखिए इस तरह से आप मान सकते हैं, बना सकते हैं, ये 25 हो गया और ये 20 है आपका। तो कहता है इसके अंदर बने बड़े से बड़े वर्ग का क्षेत्रफल, तो वर्ग सबसे बड़ी बात ये देखिए वर्ग कहता है, तो वर्ग आप 25, ये 20 है, ये 20 है, 25 सेंटीमीटर पर क्या वर्ग बना सकते हैं इसमें, तो, तो बाहर जाना पड़ेगा, इसको ये बढ़ाना पड़ेगा 25 ना, ये बढ़ाना पड़ेगा, लेकिन आपको बढ़ाना तो है नहीं, इसके अंदर थी, ये तो गलत हो जाएगा। तो 20 है तो आप 20 पर से ही कट कर लेंगे, ये आपका वर्ग हो सकता है, नहीं तो 20 मैक्सिमम भुजा हो जाएगा आपका, 20 से ज़्यादा नहीं होगा, तो 20 का वर्ग हो जाएगा 400, उसका क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर, तो 20 का वर्ग 400। और देखिए उनचास नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि तीन संख्या का औसत 28 है, दूसरी संख्या की आधी है, प्रथम संख्या दूसरी की आधी, दूसरी अगर x लीजिएगा तो प्रथम जो हो जाएगा आधा x बट्टा टू हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। और तीसरी संख्या की दुगुनी है, तो दूसरी संख्या जो है यह तीसरी संख्या की दुगुनी है। क्या कहता है फिर, प्रथम संख्या दूसरी की आधी है, तो प्रथम संख्या जो हो गया ये दूसरा, ये हो गया सेकंड, ये हो गया प्रथम, और यहाँ तीसरा आपको फिर निकालना है। तो यह जो कहता है कि प्रथम संख्या दूसरी की आधी है, यह दूसरी की आधी है तथा तीसरी संख्या की दुगुनी है, यह तीसरी की दुगुनी है, मतलब तीसरी फिर क्या हो जाएगा, तीसरी हो जाएगा आपका एक्स बट्टे चार, तब इसका दुगुना करेंगे तो एक्स बट्टा दो आएगा, ठीक है। तो आप इसको हल करेंगे, आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, फिर इसको चार से अगर डायरेक्ट गुना कर लीजिएगा तो ये चार एक्स हो जाएगा, ये दो एक्स हो जाएगा, ये खत्म हो जाएगा, ये ये कितना हो जाएगा, सीधे एक्स हो जाएगा। ये आपका कुल मिलाकर हो गया चार एक्स दो छः एक्स एक सात एक्स हो जाएगा, ठीक है, ऐसे भी ले सकते हैं। तो सात एक्स बराबर अट्ठाईस हो जाएगा, सात एक्स बराबर अट्ठाईस गुने तीन हो जाएगा, क्योंकि औसत दिया हुआ अट्ठाईस, तो सात चौके अट्ठाईस, चार तिया बारह, एक्स बराबर कितना हो जाएगा बारह। तो इसमें कहता है तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए, तो दूसरी संख्या आपका टू एक्स है, तो बारह दूनी चौबीस, बारह दूनी चौबीस। चार से इसलिए गुना कर लिए कि ये बट्टा वाला जो भिन्न के जोड़ करने में ज़्यादा टाइम हम वेस्ट करेंगे, उससे बढ़िया है चार से गुना करके सबको बड़ा सामान क्रिया तो कर सकते हैं ना, इसलिए, ठीक है।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ये फिफ्टी क्या कहता है, देखिए फिफ्टी नंबर भी देख लीजिए। सात सौ रुपये की वार्षिक पाँच किस्त में दस प्रतिशत वर्ष की दर से कितनी राशि को ऋण ऋण अदा करना है, अदा करना है, वो अदा लिखा गया अदा करना है। अब एक चीज़ देख लीजिए, दस परसेंट वार्षिक वृद्धि हो रही है ना, तो आप एक चीज़ देख लेंगे कि जो यानी पाँच वर्ष है तो पहले में एक सौ, दूसरे में एक सौ दस, क्योंकि साधारण ब्याज का बात हो रहा है, ठीक है, ये साधारण ब्याज, यहाँ चक्रवृद्धि ब्याज की कोई चर्चा नहीं है। आप लेंगे उसके बाद क्या लेंगे, एक सौ बीस, एक सौ तीस, दस दस बढ़ाते जाइए, एक सौ चालीस, ठीक है, पाँच वर्ष आ गया। इसको जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, छः सौ आएगा, यानी छः सौ गुने सात सौ बट्टा कर लीजिए एक सौ, बस दो जीरो दो जीरो खत्म, छः सात बयालीस सौ रुपये का किस्त हो जाएगा दोस्तों। कितना हो जाएगा, बयालीस सौ।